हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto G71 Android मुवाइल फोन में स्क्रीन टाइम आउट सैटिंग को आप चेंज कैसे कर सकते हैं और यह सैटिंग चेंज करने के बाद जो है किस तरीके से काम करती है आज के इस वीडिय उप्षन देखने को मिल जाता उप में इस्क्रीन टाइम आउट पर स्लेक्ट कर लेए अब इसके बास के बाद की स्क्रीन टाइम आउट पर से अपको इस में सफ्धी फिर घृएं सेक्च्छ कर लें थिरुग है जैसे कि मैं यह अंपर एग्जांपल देख स्लेक्ट कर लेता हूं लास्ट वाला 30 मिनट यहां पर सेलेक्ट कर लेता हूं ठीक है अब यह जो है स्क्रीन टैम आउट सेटिंग हमारी चेंज हो चुकि है क्योंकि आप यह नीचे की साइड में लिख सकते हैं अपर 30 मिनट ऑफ इनक्टिविटी ठीक है तो यहां पर जो है यह सेटिं कुछ इस तरीके से काम करती है आप चाहे तो इस सेटिंग को जो है दो मिनट पर चार मिनट पर भी सेलेक्ट कर सकते हैं ठीक है तो आप अपने फोन को यूज नहीं कर रहे है और आपका फोन कहीं पर भी रखा हुआ है तो आपके फोन की लाइट ओन है अगर तो आपको search set in order to enter a search setting इसी select screen timeout Screen timeout यहाप今 स्टीक क्यों है और यहापको निची के साइडurg option जायगा change timeout get आपको select कर लिए इससे होगा क्या है कि आपका mobile phone आपको direcult इस afficken में लेकर आ जाता है और सेटिंग को हाइलाइट करके दिखा ऐचाता है झाल झाल